Renderforest.com.
Hello student, I Narendra Maurya. आज हम कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले पढ़ेंगे जो कि किसी भी सॉलिड बॉडी के लिए यूज़ होंगे। किसी भी सॉलिड बॉडी का जो centre of gravity होता है, गुरुत्व केंद्र होता है, उसकी स्थिति कहाँ होती है किसी बॉडी के लिए, वो हम पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे बेलनाकार आकृति के लिए, सिलेंडर के लिए। जैसे कि आपके लिए ये पहला मैंने डायग्राम बनाया है सिलेंडर का। जैसा कि आप देख रहे हैं ये सिलेंड्रिकल पोर्शन है। तो किसी भी सिलेंड्रिकल आकृति के लिए जो हमारा centre of gravity होता है वो कहाँ होता है वो देखते हैं। अगर मान लो कोई भी सिलेंड्रिकल पोर्शन है, इसके हमने रेडियस मान ली कैपिटल आर, इसकी हाइट मान ली कैपिटल एच। अगर हम बात करें यहाँ पर रेफरेंस एक्सिस हमें लेनी है तो हमने ले ली एक्स अक्ष बीच से ले ली, नीचे से हमने एक्स अक्ष ले ली और बाई अक्ष हमने मान ली मिड से। अगर हम बाई अक्ष को हम क्या करेंगे, अगर बाई अक्ष को हम मिड से मान लेंगे, मिड से जैसे आप देख रहे हैं, क्योंकि ये क्या है बाई अक्ष पर सिमेट्रिक होगा तो अपने मिड से मान लिया। अगर हम बाई अक्ष को यहाँ मानते यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर मानते तो हमारा जो एक्स बार है तो एक्स बार क्या होता, एक्स बार होता बाई एक्स तथा गुरुत्व केंद्र के बीच की दूरी। उस कंडीशन में हमारा जो गुरुत्व केंद्र है, गुरुत्व केंद्र हमारा यहीं पर होता, मिड में ही होगा क्योंकि ये सिमेट्रिक सेक्शन है, और बाई अक्ष यहाँ पर होता, तो उन दोनों के बीच की दूरी होती कैपिटल आर, तो एक्स बार होता हमारा आर. लेकिन हमने बाई अक्ष को क्या मान लिया, यहाँ के स्थान पर हमने मिड में ही मान लिया। तो जब मिड में ही मान लिया तो आपको बाई अक्ष से गुरुत्व केंद्र के बीच की कुछ दूरी चलने की जरूरत है नहीं, क्योंकि बाई अक्ष आपका कहाँ है, गुरुत्व केंद्र पर ही है, गुरुत्व केंद्र से ही पास हो रहा है, तो आपको कोई भी एक्स की दूरी चलने की जरूरत नहीं है। तो एक्स बार क्या होगा इस कंडीशन आपका जीरो होगा। कब होगा जीरो, जब बाई अक्ष के सममित होगा। बाई अक्ष के साथ जब सममित है और बाई अक्ष जिस अक्ष के साथ सममित है उसी अक्ष पर आपने क्या मान लिया, बाई अक्ष मान लिया, उस कंडीशन में आपका एक्स बार होता है जीरो, क्योंकि कोई दूरी चलने की जरूरत नहीं है एक्स अक्ष पर। अब देख रहे हो यहाँ से, यहाँ से तो कुछ दूरी चलनी पड़ेगी, तो उसके लिए हमें जो गुरुत्व केंद्र तथा एक्स अक्ष के बीच की जो दूरी होती है वो क्या होगी, बाई बार, और बाई बार का मान होता है एच बाई टू। तो एक्स अक्ष से एच बाई टू दूरी चलने पर गुरुत्व केंद्र की स्थिति ज्ञात हो जाएगी। कितनी है, एच बाई टू, एक बाई का बाई बार का मान, और इसका बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच. ठीक है, अब देखते हैं शंकु का, शंकुकार आकृति के लिए। जैसे आप देख रहे हैं डायग्राम में, ये शंकु, शंकु का आयतन सबको पता ही होगा। सबसे पहले देखो यहाँ पर रेडियस मान ली हमने आर, हाइट मान ली एच, तो इसका आयतन कितना होगा, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच. अब देखो यहाँ पर रेफरेंस एक्स हमने बॉटम से मान लिया और बाई एक्स कहाँ से मान लिया, एक्स अक्ष ये हो गया, बाई एक्स कहाँ हो गया, मिड से, सिमेट्रिक है, क्योंकि जब सिमेट्रिक है देखो गुरुत्व केंद्र इसी लाइन पर होगा, हमें पता है, जब बाई एक्स हिसाब से सिमेट्रिक है तो इसी लाइन से हमने क्या मान लिया बाई एक्स, और इसी लाइन में गुरुत्व केंद्र है, तो एक्स बार का मान क्या हो गया जीरो। कब जीरो होगा, जब बाई एक्स के हिसाब से सममित होगा और साथ में बाई एक्स हम उसी लाइन पे मान लेंगे जहां पर क्या है वो सममित है, समझ रहे हैं। बाई एक्स हमने यहीं पे मान लिया जहां जिस अक्ष पर सममित है, तो एक्स बार जीरो हो गया और बाई बार क्या होगा यहाँ से एच बाई फोर दूरी चलने पर। ठीक है, बाई बार का मान क्या होता है, एक्स अक्ष से एच बाई फोर दूरी ऊपर की तरफ़ चलने पर क्या आ जाएगा? गुरुत्व केंद्र। मतलब बाई बार का मान हो जाएगा आपका क्षैतिज वाले पटल से कितना? क्षैतिज वाली लाइन से कह सकते हो एच बाई फोर दूरी ऊपर चलने पर। ठीक है, एच बाई फोर हो जाएगा। यहाँ से एच बाई फोर होगा, ठीक है, ये याद रखना आपको। इसके बाद हम देख सकते हैं अर्धवृत्त, अर्ध गोला, सॉरी अर्ध गोला। अगर मान लो कोई भी गोले का आधा पार्ट है तो उसे हम क्या कहेंगे? अर्धगोला, हेमिस्फीयर। हेमिस्फीयर का जो आयतन होगा वो क्या होगा? पूर्ण गोले का आयतन होता है चार बटा तीन पाई आर क्यू, तो इसका क्या होगा? आधा हो जाएगा। आधा कितना होगा? दो बटा तीन पाई आर क्यू हो जाएगा। अर्ध गोले का आयतन होता है हमारा दो बटा तीन पाई आर क्यू, जब गोले की रेडियस क्या हो? कैपिटल आर, ठीक। यहाँ पर हमने एक्स अक्ष ले लिया, यहाँ पर हमने मिड से क्या ले लिया? बाई अक्ष ले लिया। सभी सॉलिड बॉडी में जितने सॉलिड बॉडी के न्यूमेरिकल्स होंगे आपको सिमेट्रिक सेक्शन जो लेना पड़ेगा, बाई अक्ष जो लेना पड़ेगा वो मिड से ही लोगे। उससे क्या होता है, एक मान आपका जीरो हो जाता है, जिससे दूसरा मान आपको निकालना पड़ता है बस, ठीक है। तो जब मिड से ले लोगे तो बाई अक्ष यहाँ से हमने मिड से ले लिया, तो यहाँ पर जब हमने मिड से लिया और बाई अक्ष पड़ता है क्या है, सिमेट्रिक है, और गुरुत्व केंद्र इस लाइन पे ही होगा, तो एक्स बार क्या होगा? जीरो। तो बाई बार का मान कितना होता है? बाई बार का याद रखना है आपको क्षैतिज वाली लाइन से three R upon eight, three R upon eight. तो यहाँ से कितनी दूर चलने पर थ्री आर अपॉन एट. आपको याद रखना है ये सर्कल नहीं है, स्फीयर है। सर्कल जो होता है उसका कितना होता था? Four R upon three pi. लेकिन कोई भी अगर स्फीयर होगा, स्फीयर, तो उसके लिए यहाँ से कितनी दूरी होती है? थ्री आर अपॉन एट होती है सॉलिड बॉडी के लिए, ठीक है। अगर गोला होता तो गोला आपको पता ही है, वो तो एक्स अक्ष पर समित होता, वाई अक्ष पर समित होता, तो दोनों अक्ष पर अगर हम एक्स अक्ष को भी मिड में मान लेते और वाई अक्ष को भी मिड में मान लेते तो गुरुत्व केंद्र तो मिड में ही होता, तो एक्स बार और वाई बार का मान क्या होता? जीरो होता, आयतन होता चार बटा तीन पाई आर क्यू. गोले से न्यूमेरिकल नहीं आते, न्यूमेरिकल जो आएंगे आपके आएंगे बेलन से, शंकु से और अर्धगोले से। तो आपको ये तीनों फॉर्मूले एकदम सही से याद होने चाहिए।